नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube channel cncgurumahendraverma में और मैं MAHENDRA VERMA हमेशा की तरह आज फिर आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेके आया हूं। तो दोस्तों जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और मेरे सोशल मीडिया नेटवर्क को ज्वाइन करें, जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जैसे कि मेरा फेसबुक पेज, मेरा टेलीग्राम ग्रुप और मेरा व्हाट्सअप ग्रुप, ताकि कोई भी नया वीडियो आए तो सबसे पहले अपडेट आप लोगों को जो है वो मिल जाएगा। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं चर्चा करूँगा कि हम लोग जितने भी टाइप्स के insert यूज़ करते हैं वो अगर हमने अलग अलग metal के ऊपर अगर कोई हमें ऑपरेशन करना है, जैसे steel का metal है, cast iron है, तो हम लोग जो है वो कौन से ग्रेड का जो insert है वो हम लोग ले सकते हैं। जैसे काफ़ी टाइप के जो है वो ग्रेड होते हैं, लगभग छः सात प्रकार के जो ग्रेड होते हैं, तो उस ग्रेड के बारे में हमने जो है वो आज जानना है इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को आपने पूरा देखना है, अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को शेयर जरूर करना। तो दोस्तों चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आज मैं आप लोगों को insert के ग्रेड के बारे में बताना चाहता हूं। मैं cncgurumahendraverma और दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज आपको इस वीडियो के अंदर मालूम चलेगा कि हम लोग कितने ग्रेड के insert जो है वो हम लोग यूज़ करते हैं, कौन-कौन से metal के अंदर जो है वो किस प्रकार के ग्रेड का जो insert है वो यूज़ किया जाएगा। ये वीडियो सभी साथियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि CNC programmer, CNC engineer, setter और ऑपरेटर के लिए जो है वो बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को जो है मैं आज देने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों मेनली जो हम लोग insert यूज़ करते हैं जनरल पर्पज़ के लिए, उसमें कौन सा ग्रेड हम लोग जो है वो ले सकते हैं। तो दोस्तों ग्रेड की अगर बात करें तो दोस्तों ग्रेड जो होते हैं वो आ, तीन चार प्रकार के ग्रेड हम लोग जो है यूज़ करते हैं। तो जैसे दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ कि यहाँ पर पी ग्रेड दिया गया है। तो पी ग्रेड का जो insert होता है वो मेनली steel के लिए यूज़ किया जाएगा। तो जो अगर steel का metal है अगर आप काटना चाहते हो तो जो पी ग्रेड होता है दोस्तों वो उसको ब्लू कलर में जो है वो डिनोट किया जाएगा। ब्लू कलर के अंदर दोस्तों इसको जो है वो हम लोग इसको हम लोग जो है वो यूज़ करेंगे। तो ये इसके आईएसओ कोड दिए गए हैं, जैसे zero one ten twenty thirty forty fifty, ठीक है। तो ये इसके एएनएसआई कोड दिए गए हैं, जैसे C eight, C seven, C six. तो अगर हम लोग steel का metal काटना चाहते हैं तो हम लोग पी ग्रेड का जो insert है वो हम लोग ले सकते हैं, ठीक है। तो इसके जो आ, बेसिक जो ग्रेड होते हैं इसके अंदर आपका जो है वो कौन-कौन सा यूज़ हो सकता है, जैसे पचास सी टी पचास पंद्रह का यूज़ कर सकते हैं और जी सी पंद्रह पच्चीस यूज कर सकते हैं, जी सी बयालीस जीरो पाँच यूज़ कर सकते हैं, जी सी बयालीस पंद्रह, बयालीस पच्चीस, जी जी सी आपका बयालीस पैंतीस, ठीक है। तो ये आपके बेसिक ग्रेड है और ये आपके जो है वो कम्प्लीमेंट्री ग्रेड है। तो जैसे जी सी एक हज़ार पच्चीस, जी सी ग्यारह सौ पच्चीस, ठीक है। तो ये अलग अलग आपके जो है वो दिए गए हैं।
उसके बाद में दोस्तों बात करते हैं ग्रेड की। तो अगर आप लोग stainless steel का मटेरियल अगर काटना चाहते हैं तो stainless steel का मटेरियल अगर आप काटेंगे तो आपको एम ग्रेड का insert जो है वो इस्तेमाल करें करना होगा। और एम ग्रेड का जो कलर कोड होता है वो दोस्तों येलो होता है। तो यहाँ पर इसका जो है वो आईएसओ स्टैंडर्ड कोड दिया गया है और यहाँ पर जो है वो इसके जो बेसिक ग्रेड आपका दिया गया है, जैसे जी सी एक हज़ार पच्चीस, जी सी दो हज़ार पंद्रह, जी सी ग्यारह सौ पच्चीस, जी सी दो हज़ार पच्चीस, जी सी दो हज़ार पैंतीस, जी सी दो सौ पैंतीस, ये आपके बेसिक हो गया। और ये आपका कंपनसेंट्री जो है वो कम्प्लीमेंट्री बेसिक ग्रेड जो है आपका ये हो गया, ठीक है। अगर आप Cast आयरन का metal काटना चाहते हो तो Cast आयरन metal के लिए आपको के ग्रेड का insert आपको यूज़ करना होगा, ठीक है। तो इसके अंदर जो है वो आप लोग यूज कर सकते हो जैसे C eight C eight five zero और आप यूज़ कर सकते हो C B seven zero five zero grade का। और इसका कलर जो होता है वो रेड कलर होता है, ठीक है। और ये आप रेड कलर यूज़ कर सकते हो। और ये इसके कम्प्लीमेंट्री जो ग्रेड होता है वो होता है आपका सी सी छः सौ पचास, सी सी पंद्रह पंद्रह, ठीक है, और सी टी पचास पंद्रह और जी सी बयालीस पंद्रह। तो ये इसके जो है वो कंपलसेंट्री ग्रेड जो है वो यूज़ होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उसके बाद में हम लोग जो बात करेंगे एन ग्रेड, तो एन ग्रेड होता है जो नॉन फेरियस metal होता है उनके लिए जो है हम लोग यूज़ करते हैं। जैसे नॉन फेरियस metal कोई भी होता है तो उसके लिए यूज़ करेंगे। तो उसके लिए जैसे एच टेन, सी डी अठारह दस और उसके सी डी टेन, ये आपके बेसिक ग्रेड हो गए। और एच वन थ्री ए ये आपके जो है वो नॉन फ्यूरियस metal के लिए जो है वो यूज़ किया जाएगा। उसके बाद में आप जो है वो एस ग्रेड का insert जो है वो यूज़ करेंगे। तो हीट रेजिस्टेंस एंड आपका सुपर एलॉय, सुपर जो एलॉय टाइप के जो मटेरियल होगा उसके अंदर हम लोग एस ग्रेड का insert यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर जो है वो इसका कलर कोड जो हल्का सा जो है वो आ, बात करते हैं ये नारंगी कलर का सा आ रहा है, ठीक है। तो उस ऐसा हम लोग यूज़ करेंगे। तो इसके अंदर सी सी छः सौ सत्तर, सी सी साठ साठ, सी सी साठ पैंसठ, एस जीरो फाइव एफ, ये ये insert हम लोग जो है वो यूज़ कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में बात करेंगे हार्डनेड मटेरियल। जो हार्ड मटेरियल होता है उसके लिए एच ग्रेड का हम लोग जो है वो यूज़ करेंगे, ठीक है। एच ग्रेड हम लोग यूज़ करेंगे। और यहाँ पर सी बी सत्तर पंद्रह, सी बी सत्तर पच्चीस, सी बी बीस, सी बी सत्तर बीस, इस प्रकार के जो insert है हम लोग जो है वो यूज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये था बेसिक नॉलेज आपकी जो ग्रेड के बारे में। मेनली हम लोग जो है वो पाँच छः छः ग्रेड यूज़ करते हैं। पी ग्रेड यूज़ होता है steel के लिए, एम ग्रेड होगा stainless steel के लिए, के ग्रेड होता है Cast आयरन के लिए, एन ग्रेड होता है नॉन फेरियस metal के लिए, एस ग्रेड का insert यूज़ करेंगे हम लोग हीट रेजिस्टेंस एलॉय metal के लिए, और एच ग्रेड यूज़ करेंगे हार्डनेट मटेरियल के लिए। तो दोस्तों वीडियो आपको जो है वो दोस्तों कैसे लगा मेरे को कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को शेयर जरूर करें। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आज का ये वीडियो देखने के लिए। नमस्कार।